दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि एंजल वन ने अपना एक नया ऐप का वर्जन लॉन्च किया है, जिसकी वजह से पूरा लुक एंड फील चेंज हो गया है, सारे फंक्शंस अलग हो गए हैं, फीचर्स इसमें काफ़ी सारे डाल दिए हैं। इसके बारे में डिटेल्ड वीडियो मैंने एक बनाया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। फिलहाल आज हम बात करेंगे कि एक बहुत ही फेमस ऑर्डर है जिसको हम कहते हैं robo order. Robo order नए ऐप में, नए वर्जन में एंजल वन में हमें कैसे लगाना है। इसके पहले मैंने एक दो वीडियोज़ बनाए हैं, लेकिन वो पुराने ऐप के लिए बनाए थे, ये नए ऐप के लिए है। नए ऐप में कैसे हम robo order लगा सकते हैं। दोस्तों, एक बात आपको मैं क्लियर कर दूं कि robo order आपको शुरू में ही लगाना होता है। अगर आपको कुछ खरीदना है तो उसी टाइम आपको robo order लगाना होता है। अगर आपने एक बार खरीद लिया या बेच दिया, उसके बाद उसमें आप अमेंड करके या एडिट करके robo order नहीं लगा सकते। जिन लोगों को robo order का नहीं पता, मैं बता देता हूं, तो ये तीन ऑर्डर एक साथ जाते हैं। अगर आपने कोई स्क्रिप्ट बाय करनी है तो उसके साथ ही साथ आपका स्टॉप लॉस और टारगेट का ऑर्डर भी लग जाता है। अगर स्टॉप लॉस और टारगेट में से कोई भी हिट हो जाता है तो ऑटोमेटिकली दूसरे वाला ऑर्डर कैंसिल हो जाता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कैसे angel broking या एंजल वन के अंदर हम robo order लगा सकते हैं नए ऐप। एंजल वन के अंदर अगर आपको robo order लगाना है तो सबसे पहले आपको एक स्क्रिप्ट सेलेक्ट करनी पड़ेगी जिसके अंदर आपको robo order लगाना है। वो प्रोसेस मैं आपको नहीं बता रहा क्योंकि वो बहुत ईजी और सिंपल प्रोसेस है। फिर भी अगर आपको देखना है तो डिटेल्ड वीडियो आप जाके देख सकते हैं जो एंजल वन के नए ऐप के बारे में मैंने बताया है। तो यहाँ पे मैंने तीन स्क्रिप्ट सेलेक्ट कर रखी हैं। पुट है बयालीस एक सौ का, इसके ऊपर मैं आपको ऑर्डर लगा के दिखाऊंगा कि कैसे ऑर्डर लगता है robo order. इस पर मैं क्लिक कर दूंगा बयालीस एक सौ की स्क्रिप्ट पे, बाय पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे मैं लॉट डाल दूंगा कि कितने लॉट मुझे लेने हैं, एक लॉट लेना है। प्राइस दो सौ साठ मैंने डाल दिया, दो सौ सत्तर चल रहा है, दो सौ साठ पे मैं बाय करूंगा। इसके बाद यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लूँगा robo order. इसके बाद इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगी कि कैसे robo order लगाना है, वो मुझे नहीं पढ़नी क्योंकि मुझे पता है, तो मैं इसको डन करके हटा दूंगा। इसके बाद स्टॉप लॉस प्राइस, दोस्तों काफ़ी लोग क्या गलती करते हैं, वो एक्चुअल स्क्रिप्ट का प्राइस डाल देते हैं कि दो सौ उनचास पे स्टॉप लॉस हिट हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं करना, आपको सिर्फ पॉइंट्स डालने हैं कि ग्यारह पॉइंट दो सौ साठ पे खरीदा है, दो सौ उनचास पे कट जाए तो ग्यारह पॉइंट। इसी तरीके से टारगेट प्राइस पे भी आपको एक्चुअल स्क्रिप्ट का प्राइस नहीं डालना, सिर्फ आपको पॉइंट्स डालने हैं कितने पॉइंट पे आपका प्रॉफिट बुक हो। तो दो सौ बहत्तर नहीं डालना, आपको बारह पॉइंट डालने हैं, दो सौ साठ पे खरीदा कि बारह पॉइंट पे टारगेट आपका हिट हो जाए और प्रॉफिट बुक हो जाए दोस्तों, तभी आप कर पाएंगे। इसके बाद trailing stop loss jump price, ये मैं टेस्ट कर रहा हूँ, अभी मैं श्योर नहीं हूँ कि ये काम करता है कि नहीं करता है। इसके बाद एक अच्छी चीज़ है दोस्तों, चार्जेस पे आप डिसलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद चार्जेस पे आप क्लिक करके देख सकते हैं कि कितने चार्जेस लगेंगे। देखिए इसमें पूरी डिटेल आ गई, कितना मार्जिन लगेगा और कितने चार्जेस लगेंगे। ये एक अच्छी फीचर है। बाय पे क्लिक कर देंगे, कंफर्म पे क्लिक कर लेंगे और ऑर्डर आपका सबमिट हो गया। देखिए दो सौ सत्तर चल रहा है। इसके बाद शायद थोड़ा नीचे आने के लिए मैं इसको एडिट भी कर सकता हूँ, तो मैं एडिट पे क्लिक कर दूंगा। एडिट पे क्लिक करूँगा तो एडिट में जाके मैं प्राइस थोड़ा सा नीचे कर दे, ऊपर कर देता हूँ ताकि ये ऑर्डर हिट हो जाए और आप इसको सेलेक्ट कर पाएँ और देख पाएँ। तो देखिए मैं इसको दो सौ साठ से हटाकर दो सौ अड़सठ कर देता हूँ। जी हाँ, दो सौ अड़सठ मैंने कर दिया। इसके बाद मैं कंफर्म कर दूंगा। तो इस तरीके से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। देखिए दो सौ अड़सठ पे ये लगा हुआ है, जल्दी ही ये यहाँ पे हिट हो जाएगा। होगा क्या दोस्तों, दो नए ऑर्डर लग जाएंगे। जैसे ये मेरा बाय होगा, दो नए ऑर्डर लग जाएंगे, एक स्टॉप लॉस का ऑर्डर और एक टारगेट का ऑर्डर। तो अब देखते रहिए, जैसे ही दो सौ अड़सठ पे जाएगा वहीं पे आपको दो ऑर्डर लगे यहाँ पे दिखाई देंगे, टारगेट ऑर्डर और स्टॉप लॉस ऑर्डर। ये देखिए दो ऑर्डर लग गए, एक दोनों सेल के ऑर्डर हैं, एक टारगेट ऑर्डर है दो सौ अस्सी का, बारह पॉइंट ही इसने लिया वहाँ पे, और एक स्टॉप लॉस ऑर्डर है जो कि है नीचे ग्यारह पॉइंट का। तो ये दो सौ अड़सठ पे बाय हुआ है तो टू फिफ्टी नाइन का स्टॉप लॉस ऑर्डर लग गया, माफ़ कीजिए टू फिफ्टी सेवन का स्टॉप लॉस ऑर्डर लग गया और दो सौ अस्सी का प्रॉफिट बुक ऑर्डर लग गया। दोनों में से कोई भी हिट होगा तो दोनों ही यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे, दोनों ऑर्डर ही यहाँ से हट जाएंगे, आपको कोई भी पेंडिंग ऑर्डर दिखाई नहीं देगा। और अगर आपका खुद से टारगेट आ जाता है तो भी आप देखेंगे कि आपका जो स्टॉप लॉस वाला ऑर्डर है वो भी ऑटोमेटिकली यहाँ से हट जाएगा। दोस्तों अभी देखिए दो सौ चौहत्तर के आसपास चल रहा है, अगर दो सौ अस्सी पे ये हिट कर गया तो स्टॉप लॉस वाला ऑर्डर हिट जाए हट जाएगा। और अगर ये माफ़ कीजिए थोड़ा नीचे चला गया, यानी कि जो मैंने स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा रखा है उस पर अगर ये गिर गया तो वहाँ से इसका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और दोनों ऑर्डर यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे। देखिए दोस्तों दो सौ सत्तर चल रहा है ये। अब देखते हैं कि टारगेट आएगा कि स्टॉप लॉस हिट होगा। स्टॉप लॉस इसमें लगा हुआ है दो सौ बासठ के आसपास, तो अब देखेंगे कि कौन सा ऑर्डर पहले हिट होगा। ये देखिए स्टॉप लॉस ऑर्डर हिट हो गया और देखिए दोनों की दोनों ऑर्डर हट गए यहाँ से। आप देख सकते हैं दो सौ साठ के आसपास चल रहा है, टू फिफ्टी नाइन पे इसने स्टॉप लॉस मार दिया। और इसी तरीके से अब मेरा थोड़ा सा लॉस हो गया आपको सिखाने में, बट that is okay. अगर आप कुछ अच्छा सीख पाएँ थोड़े से पैसे से तो इससे अच्छी कोई बात नहीं है दोस्तों।
तो एक बात आपको
तो याद रखनी है कि एक बार अगर आपने बाय कर लिया, सेल कर दिया, तो उसके बाद एडिट करके robo order दोबारा नहीं लगा सकते। अगर आपको robo order लगाना है, अगर आपको सेल और टारगेट ऑर्डर लगाना है साथ में, तो robo order आपको शुरू में ही लगाना पड़ेगा जब आप फर्स्ट टाइम बाइंग कर रहे हो। एक बार बाय हो गया उसके बाद आप इसको नहीं लगा पाएंगे। हाँ, इसको आप एडिट कर सकते हैं, इसको आप कैंसिल कर सकते हैं, लेकिन दोबारा से लगा नहीं सकते दोस्तों। ये बात आपको ध्यान रखनी है। I hope आपकी समझ में आ गया होगा कि एंजल वन के नए ऐप में कैसे आपको robo order लगाना है। कोई भी आपके क्वेश्चन है, कोई भी आपके सवाल हैं, डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में जाके आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे मेरे नए वीडियो में जल्दी ही। जब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल, खुदा हाफिज़ और जय हिंद।